जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना, जय फलस्तीन, तकबीर, अल्लाह अकबर।
अठारहवीं लोकसभा के पहले सत्र के दौरान सांसद असदुद्दीन Owaisi का शपथ ग्रहण चर्चा का विषय बन गया। उन्होंने इस दौरान संसद में जय फिलिस्तीन का नारा लगा दिया, जिसके बाद सियासी उठापटक तेज हो गई। नमस्कार, मैं हूँ शारदा सिंह और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Kantap. वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, काफी मेहनत और रिसर्च करके हम ये वीडियो आपके लिए बनाते हैं। ऐसे में अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच पाएगी। तो चलिए अब रुख करते हैं अपनी खबरों की ओर। असल में हुआ यूं कि एमआईएम प्रमुख और सांसद असदुद्दीन Owaisi ने शपथ ग्रहण के बाद जय फिलिस्तीन का नारा लगाया। शपथ के बाद उन्होंने सबसे पहले जय भीम बोला, इसके बाद जय मीम, जय तेलंगाना और जय फिलिस्तीन का नारा लगा दिया। जिसके बाद असदुद्दीन Owaisi ने मौजूदा सियासी उठापटक पर जवाब देते हुए कहा, उन्हें जो करना है करने दीजिए, मैं भी संविधान जानता हूँ, ये खोखली धमकियां मुझ पर असर करने वाली नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि इसके साथ ही सबने क्या-क्या कहा है वो भी सुनिए। फिलिस्तीन का जिक्र करना कैसे खिलाफ है, संविधान में प्रावधान दिखाएं। वहीं bjp नेता जी किशन रेड्डी ने कहा कि इस देश की संसद में शपथ लेने के दौरान जब फिलिस्तीन का जो नारा लगाया गया वो पूरी तरह से गलत है। उन्होंने कहा कि वह Owaisi के एक तरफ संविधान की बात करते हैं, दूसरी तरफ संविधान के खिलाफ नारेबाजी करना, साथ ही भारत में रहकर फिलिस्तीन का गाना गाना पूरी तरह से गलत है। ऐसी घटनाओं से इन लोगों का असली चेहरा सामने आता है। ये लोग हर दिन हर विषय पर ऐसी हरकत करते हैं। आगे उन्होंने कहा कि मैं जनता से अनुरोध करूंगा कि वह लोकसभा में ऐसे नारे लगाने वालों को पहचाने। इसके बाद एडवोकेट विनीत जिंदल ने एमआईएम प्रमुख और सांसद असदुद्दीन Owaisi के खिलाफ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से शिकायत की गई। एडवोकेट विनीत जिंदल ने सोशल मीडिया पोस्ट में एक दावा किया कि उन्होंने भारत के संविधान के अनुच्छेद 103 के तहत राष्ट्रपति के समक्ष एक शिकायत दर्ज कराई है, जिसमें फिलिस्तीन के प्रति अपनी निष्ठा दिखाने के लिए Owaisi को अनुच्छेद 102 डी के तहत अयोग्य ठहराने की मांग की गई है। इसके अलावा supremecourt में एडवोकेट हरिशंकर जैन ने भी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से असदुद्दीन Owaisi के खिलाफ शिकायत की और अयोग्य ठहराने की मांग की। इसके बाद सोशल मीडिया पर रवीश लिखते हैं कि संसद में शपथ ग्रहण के दौरान धार्मिक और राजनीतिक नारे लगाना एक गंभीर मुद्दा है। bjp सांसद क्षेत्रपाल सिंह द्वारा जय हिंदू राष्ट्र और असदुद्दीन Owaisi द्वारा जय फिलिस्तीन के नारे लगाना दोनों ही उदाहरण निंदनीय है।
संसद लोकतंत्र का पवित्र स्थल है, जहां देश के सभी नागरिकों का प्रतिनिधित्व होता है। ऐसे धार्मिक और राजनीतिक नारों का उपयोग करके सांसद सिर्फ एक दूसरे को भड़काने की कोशिश करते हैं, जिससे समाज में विभाजन और असंतोष पैदा होता है। Owaisi के नारे से हिंदुओं का ध्रुवीकरण होता है और भाजपा के लिए फायदेमंद है, और भाजपा के कुछ सांसदों द्वारा ऐसे नारों से Owaisi को फायदा होता है। यह न केवल संसदीय मर्यादा का उल्लंघन है, बल्कि संविधान की धर्मनिरपेक्षता की भावना का भी अपमान है। सांसदों को अपने कर्तव्यों को समझते हुए धर्मनिरपेक्ष और तटस्थ रहकर देश की सेवा करनी चाहिए। धार्मिक और राजनीतिक नारे लगाने से संसद का माहौल बिगड़ता है और यह आम जनता के सामने एक गलत संदेश देता है। सभी सांसदों को यह समझना चाहिए कि उनका मुख्य उद्देश्य देश और उसके नागरिकों की भलाई है, न कि धार्मिक और सांप्रदायिक विभाजन को बढ़ावा देना। ये तमाम बातें रवीश अपने सोशल मीडिया हैंडल से लिखते हैं, ये उनकी राय है। आगे मुलायम सिंह लिखते हैं, कल लोकसभा में शपथ ग्रहण के दौरान जो असदुद्दीन Owaisi ने जय फिलिस्तीन बोला, यह गैर मर्यादित है। यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 102 और 103 के विरुद्ध है। ऐसे ही अयोग्य व्यक्ति के कारण समाज दूषित हो जाता है। दुनिया में ऐसे लाखों नारे थे जिनका इस्तेमाल न करके यह Owaisi जय फिलिस्तीन बोलता है। भारतीय जनता पार्टी वैसे तो बड़ा राष्ट्र की बात करती है, लेकिन कल किसी भाजपा सांसद ने Owaisi की सदस्यता निरस्त करने की बात की। आगे मिलन शर्मा लिखती हैं, Owaisi के फिलिस्तीन को लेकर शब्दों को ऑन रिकॉर्ड नहीं लिया जा रहा, संसद के रिकॉर्ड से निकाला जा रहा है, तो फिर बरेली के bjp सांसद क्षत्रपाल के जय हिंदू राष्ट्र को क्यों नहीं? इस खबर पर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। देखते रहिए The Kantap. शुक्रिया।